नमस्कार दोस्तों मैं हुआ गिंदर विस्ट कर्मा और आज के हमारे इस वीडियो में आपका स्वागत है तो आज हम बात कर रहे हैं रतन नवल टाटा के बारे में तो बता दे की टाटा संस के मानज शियर्में रतन नवल टाटा का गुरुवार 10 अक्टूबर को मुंबई के वरली समसान घाट पर राज किये सम्मान के साथ अंतिम संसकार हुआ इससे पहले पार्थी शरीर नरीमन पॉइंट अस्थीत नेशनल सेंटर फोर परफॉर्मिंग आर्ट्स में अंतिम दर्शन के लिए रखा गया था यहां से उनकी अंतिम यात्रा वरली के समसान घाट पो वे मुंबे के ब्रीच केंडी अस्पताल के आईसीउ में एड्मिट थे और उम्र समद्धी बिमारियों से जूज रहे थे केंड्रिये गिरमंत्री अमीशा, महराष्ट के सियम, एकनाश सिंदे, गुजरात के मुक मंत्री भुपेंदर पटेल, मुके संबानी और कुमार मंगलम, बिड़ला, समेच राजनीती, खेल और बिजनेस से जुड़ी कई हस्तियों ने टाटा को सरदानजली दिया अमिता बच्चन ने लिखा एक यूप का अंत हो गया रतन टाटा की अंतिम बिजाई से जुड़े कुछ फोटेजे आपको हम दिखा रहे हैं गुरुवार सुभा रतन टाटा के पार्ति सरीर को कुलामबा अस्थीत घर से नेशनल सेंटर और परफॉर्मिंग आर्ट्स ले जाया गया इस मोके पर राजकिये बैंड ने उन्हें सम्मान दिया रतन टाटा के पार्थी शरीर को लोगों के दर्शन के लिए नरीमन पॉइंट अस्थित नेशनल सेंटर आफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के लोन में रखा गया रतन टाटा के अंतिम दर्शन के लिए लोगों की लंबी कतारे देखी गई इस वाहन में रतन टाटा के पार्थी शरीव को वरली समसान घाट में ले जाये गया मोधी राहूल और सुंदर पिचाय समेट बिजनेस घराउं ने सोग जताया टाटा चेर्मेन एंड चंदर सेखरन उन्होंने बताया कि हम अतियन दूक के साथ रतन टाटा को बिदाई दे रहे हैं समु के लिए टाटा के चेरपरसन से कहीं ज़्यादा थे मेरे लिए वे एक गुरू के मारदर्सक और मित्र थे राश्वती मुर्मू ने कहा भारत ने एक ऐसे आइकोन को खो दिया है जिन्होंने कॉर्परेट ग्रोथ, राश्ण निर्मान और नेतिकता के साथ उत्कृष्ट्रा का मिस्रन किया पदम विभुशन और पदम भुशन से सम्मानित रतन टाटा ने टाटा गुरूप को विरासत को आगे बढ़ाया है पी-म नरिंद्र मोधी जी ने बताया कि टाटा एक दुर्दर्शी बिजनस लीडर द्यालू आत्मा और एक आसाधारन इंसान थे उन्होंने भारत के सबसे पुराने और सबसे परतिश्टीत ब्यापारिक घरानों में से एक टाटा गुरूप को अस्थिर ने तुरूत परदान किया उनका योगदान बोर्ड रूम से कहीं आगे तक गया ने बताया कि रतन टाटा दुर्द्विस्टी वाले बैक्ती थे उन्होंने बिजनस और प्रोपकार दोनों पर कभी ना मिटने वाली छाब छोड़ी है उनके परिवार और टाटा कम्यूनिटी के प्रति मेरी सविदनाय है मुके संबानी ये भारत के लिए बहुत दुखत दिन है रतन टाटा का जाना ना सिर्फ टाटा गुरूप बलकि हर भारतिये के लिए बड़ा नुपसान है बैक्ति गत तोर पर रतन टाटा का जान जाना मुझे बहुत दुक से भर गया है क्योंकि मैंने अपना दोस्त को दिया है गोतम अडानी भारत के एक महान और दुरदर्शी बैक्ती खो दिया है टाटा ने modern इंडिया के path के redefine किया टाटा सिर्फ एक विजनेस लीडर नहीं थे उन्होंने करुणा के साथ भारत की भावना को मुर्त रूप में दिया आनन्द महिद्रा ने भी बताया कि मैं रतन टाटा की अनुपस्तिती को सविकार नहीं कर पा रहा हूँ रतन टाटा को बुलाया नहीं जा सकेगा सुन्दर पिचाई जी ने कहा रतन टाटा के पिछली मुलकात के दुरान उनका विजन सुनना मेरे लिए प्रणा दायक था वे एक्स्ट्राओर्डिनरी बिजनेस लिगेसी छोड़ गए हैं उन्होंने भारत में मौडरन बिजनेस लिडर्शीप को मार दर्शन देने और डेवलप करने के में महत्वपुर्ण भुमी का निवाई थी